जय दादी के दोस्तों, आज मैं आपको होली में ढाल थापने की जो जानकारी देने वाली हूँ वो ये है दोस्तों कि ये किस दिन थापी जाती है, कितनी थापी जाती है और इनके साथ हम लोग को और क्या-क्या लेना पड़ता है ढाल के साथ और ये किस तरह से चिरची जाती है। इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। अगर आप ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे तो आपको किसी और से सारी जानकारियाँ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पहला तो ये है कि दोस्तों ये फाल्गुन शुक्ल एकादशी के दिन ढाल थापी जाती है और इस दिन क्या होता है, बस हम लोग को भद्रा देखना पड़ता है कि भद्रा काल में न तो ढाल को थापना चाहिए और ना ही उसको चिरचना चाहिए। तो वो आप अपने स्टेट के हिसाब से जानकारी ले लीजिएगा कि कब भद्रा काल है। जब भद्रा काल होगा तब आप ढाल मत थापिएगा। दूसरा ये है कि दोस्तों कम से कम पाँच ढाल तो ज़रूर थापनी चाहिए। अगर पाँच नहीं, अगर कोई ज़्यादा थापना चाहे तो सात, नौ और ग्यारह भी कर सकता है, मगर कम से कम पाँच ढाल थापना ज़रूरी होता है। अगर आपको आपके घर की जानकारी है तो आप अपने घर के हिसाब से थाप सकते हैं, नहीं तो पाँच होने से आपका ढाल पूरा हो जाएगा। इसके साथ हम लोग को लेना पड़ता है चांद, सूरज और ये नारियल लेना पड़ता है दोस्तों, सुपारी लेनी पड़ती है। ये सब कुछ गोबर के बने हुए होते हैं। होलिका माई और प्रहलाद भक्त भी होते हैं। ये जितने भी यहाँ पर खिलौने रखे हैं सब गोबर से बने हुए होते हैं। इनके लिए हम लोग को प्रहलाद भक्त और होलिका माई के लिए खिलौना भी लेना पड़ता है। और ये जो खड़ाऊ होती है दोस्तों, वो हमारे घर में जितने भी जेंट्स होते हैं उस हिसाब से हम लोग जोड़ा लेते हैं, यानी दो है तो चार लेंगे, चार है तो आठ लेंगे। मतलब यदि कोई छोटा बच्चा भी है तो उसका भी हम लोग को खड़ाऊ लेना पड़ता है। उस हिसाब से हम लोग ये खड़ाऊ लेते हैं। तलवार लेते हैं, चक्की, चूल्हा, चकला, बेलन और भी कोई खिलौना होता है तो वो भी आप ले सकते हैं। आधी रोटी, पूरी रोटी और बर्फ़ी और जो जो खिलौना अगर आपको और भी कुछ बनाना है तो ये आप ले सकते हैं। और बड़कुल्ले का भी वही है दोस्तों कि कम से कम इक्यावन की एक माला, इक्कीस की एक माला, ग्यारह की एक माला और सात की एक माला, ये इतनी होनी ज़रूरी है। इससे ज़्यादा अगर आपको लेने का मन है तो ले ले, वरना ये चार माला तो आपको बनानी कंपलसरी होती है, क्योंकि सात वाली जो माला होती है वो तो हम शीतला माई की चढ़ा देते हैं और इक्यावन, इक्कीस और ग्यारह वाली और इसके साथ में ये जितने भी खिलौने हैं प्रहलाद भक्त और होलिका माई के साथ, ये चार हम लोग holika dahan में जाते हैं तो उनको साथ लेकर जाते हैं। और ये जो हमारी ढाल होती है इसको हम लोग holika dahan में नहीं डालते हैं। ये बात आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, ढाल जो होती है वो holika dahan में नहीं डाली जाती है। तो इसको चिरचने के लिए हम लोग को क्या-क्या सामान लेना पड़ता है वो मैं आपको दिखा रही हूँ दोस्तों। इसके लिए हम लोग को रोली चाहिए होती है, मेहंदी चाहिए होती है, आटा और हल्दी, ये चार चीज़ चाहिए होता है। मगर आप इस तरह कटोरी में पूरा लेकर मत बैठिएगा, क्योंकि अगर ज़्यादा हो गया तो फिर आपका वेस्ट हो जाएगा। इस तरह आप इस तरह थाली में अपने हिसाब से थोड़ा-थोड़ा निकाल लीजिए, हल्दी, मेहंदी, रोली जो भी है। तो इस ये अगर कम पड़ जाएगा तो आप और ले लीजिए, नहीं तो इतने में हो जाता है। और ढाल को हम लोग चिरचना रोली से शुरू करते हैं दोस्तों, फिर उस पर हल्दी और रोली लगाते हैं। और इसको क्या है, ये बाज़ार से ख़रीदी हुई है, गीली गोबर से बनाई हुई नहीं है, इसलिए इसको थोड़ा सा पानी में आप छींटा दे के भिगो लीजिए या पानी में डिप कर लीजिए, जिससे क्या होगा ये रोली और मेहंदी आपकी आराम से इस पर लग जाएगी। और अगर आप ताज़ा बना रहे हैं तब तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि ताज़ा पर तो ये ऐसे भी चिपक जाती है। और ढाल जो होती है वो एकादशी के दिन मतलब थापना या चिरचना ज़रूरी होता है। अगर आप ताज़ा बना रहे हैं तो सिर्फ ढाल ही एकादशी के दिन बनाइए दोस्तों। बाकी आपके जो बड़कुल्ले हैं या जितने भी खेल खिलौने हैं, होलिका जी है, प्रहलाद भक्त हैं, उन सबको आप हफ्ता भर या दस पंद्रह दिन पहले ही यदि बना के रख लेंगे तो आपको एकादशी के दिन बहुत ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ सात या पाँच जो भी आपको ढाल थापनी है वो थाप लीजिए। और अगर आप बाज़ार से ख़रीद के ला रहे हैं तो भी दोस्तों पहले से ही ढाल, तो ये जितने भी मैंने खिलौने बताए हैं, बड़कुल्ला है, सब आप पहले से ही ला कर अपने घर में रख लीजिए, जिससे सेम डे आप सिर्फ पानी में हल्का सा इनको भिगोकर और चिरच दीजिए, जिससे क्या होगा कि आपको उस समय पर बहुत ज़्यादा मतलब बाज़ार जाने का और लाने का ये सब टेंशन नहीं रहेगा। और अगर आप दूसरी जगह से मंगा रहे हैं तो भी आप पहले से मंगा के रख लीजिए। और इस तरह से आप आटा, हल्दी, रोली, मेहंदी सब धीरे धीरे ऐसे चिमटी की सहायता से इस पर रखते जाएंगे, ये हल्की गीली रहेगी तो इस पर वो आराम से चिपक जाएगी। और दोस्तों जहाँ तक हो सके अपनी बहू बेटियों को भी आसपास जब ढाल थापते हैं तो लेकर बैठना चाहिए, क्योंकि जब बच्चे हम लोगों को करते हुए देखते हैं तभी सीखते हैं। अगर हम लोग उनको दिखाएंगे नहीं ये सब तो वो लोग सीखेंगे कैसे। और आप देख सकते हैं दोस्तों कि ढाल चिरचने के बाद कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। रोली रोली, हल्दी, मेहंदी और आटा लगने से बहुत सुंदर लग रही है। ये हमने होलिका जी और प्रहलाद भक्त को टीका भी लगा दिए दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। इसी तरह आप चिरच देंगे, मगर आज के दिन इनको पोया नहीं जाता है दोस्तों, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। अगर आप ताज़ा बना रहे हैं तो तो आप वैसे ही नहीं पोएंगे, गीली को उठाना पॉसिबल नहीं है। मगर अगर आपकी लाई हुई है तो भी आज मत पोइए, आज इसको चिरच के ऐसे ही छोड़ दीजिए। दूसरे दिन, तीसरे दिन, होलिका के पहले दिन इस तरह आप पो अपने हिसाब से पो लीजिए। और नहीं तो कई लोगों के घर में तो सेम डे जिस दिन होली होती है उसी दिन पोई जाती है, पर आजकल सब लोग वर्किंग वुमेन रहती है तो अपने हिसाब से आप इनको पोकर और पहले से रख सकते हैं, ताकि होली वाले दिन सिर्फ इनको जिमा कर और holika dahan के लिए आप जा सकते हैं। तो इस तरह से इसको बहुत ही आप इजी तरीके से पो सकते हैं दोस्तों। ये जो जितने भी खिलौने और जो बड़कुल्ले होते हैं वो जेवड़ी में पोए जाते हैं और ढाल जो होती है वो नाल में पोई जाती है दोस्तों। मैं इन पर वापस से स्प्रे इसलिए कर रही हूँ पानी का, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए दोस्तों। और इस पर जब हम लोग इनको नाल में पोएंगे तो इनका रोली वोली झड़ के नहीं गिरे, क्योंकि ऐसे भी थोड़ा बहुत तो झड़ के गिरेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर ज़्यादा झड़ के नहीं गिरेगा। ये स्प्रे करने से ये और अच्छी तरह से चिपक गई, क्योंकि ये बाज़ार से ख़रीदी हुई ढाल है। आपको मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक के बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। जय दादी की।